मैं बिरजू कुमार आप सभी लोगों को आपके अपने YouTube channel MLTP study point में स्वागत करता हूं। आज हम सामान्य ज्ञान के महत्वपूर्ण 1000 क्वेश्चन का पार्ट थ्री लाए हैं। अगर आपने अभी तक हमारे वीडियो का पार्ट टू नहीं देखे हैं तो उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, देख लीजिए। चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर एक, भारत के उद्धारक की संख्या किस गवर्नर को दी जाती है? इसका उत्तर है दोस्तों ऑप्शन ए लॉर्ड रिपन। दोस्तों इन्हें फ्लोरेंस नाइटिंगेल के द्वारा यह उपाधि दिया गया था। दोस्तों यह 1880 से लेकर अठारह तक भारत के गवर्नर जनरल के पद पर रहे थे। क्वेश्चन नंबर दो, न्यू इंडिया पुस्तक के लेखक कौन थे? इसका उत्तर है दोस्तों option C Annie Besant. Option C Annie Besant. दोस्तों फ्री हिंदुस्तान जो पुस्तक था उसके लेखक थे तारकनाथ। फ्री हिंदुस्तान के लेखक तारकनाथ थे। और ये गीता रहस्य जो पुस्तक था उसके लेखक थे बाल गंगाधर तिलक, बाल गंगाधर तिलक। और द रिवोल्यूशनरी जो पुस्तक था उसके लेखक थे सचिंद्र सान्याल। क्वेश्चन नंबर तीन, कोटा जनजाति किस राज्य से संबंधित है? इसका उत्तर है दोस्तों option B Tamil Nadu. Option B Tamil Nadu. दोस्तों राजस्थान के कुछ प्रमुख जनजाति देखेंगे। यहाँ के कुछ प्रमुख जनजाति है मीना, भील, बंजारा, सहरिया। और सिक्किम के प्रमुख जनजाति हैं लेप्चा। और असम के प्रमुख जनजाति का नाम है लुसाई, अबोर, मिकिर। क्वेश्चन नंबर चार, चीन से सटे भारत का सबसे लंबा राज्य कौन है? इसका उत्तर है दोस्तों option A Jammu Kashmir. Option A Jammu Kashmir. दोस्तों ये जो राजस्थान है ये पाकिस्तान से सटा सबसे भारत का सबसे लंबा राज्य है। और मिजोरम जो है ये म्यांमार से सटा भारत का सबसे लंबा राज्य है। और ये असम है ये भूटान से सटा भारत का सबसे लंबा राज्य है। क्वेश्चन नंबर पाँच, सू नहर किस देश में स्थित है? सू नहर किस देश में स्थित है? इसका उत्तर है दोस्तों ऑप्शन बी अमेरिका। दोस्तों यह नहर सुपीरियर झील को ह्यूरन झील से जोड़ती है। सुपीरियर झील को ह्यूरन झील से जोड़ती है। क्वेश्चन नंबर छः, कोल इंडिया लिमिटेड को कब महारत्न का दर्जा दिया गया? कोल इंडिया लिमिटेड को कब महारत्न का दर्जा दिया गया? इसका उत्तर है दोस्तों ऑप्शन सी 2011। दोस्तों इस कंपनी की स्थापना 1975 में हुआ था तथा इसका मुख्यालय कोलकाता में है। क्वेश्चन नंबर सात, भारत में कृषि वर्ष कब से कब तक मनाया जाता है? इसका उत्तर है दोस्तों ऑप्शन ए एक जुलाई से तीस जून। ऑप्शन ए एक जुलाई से तीस जून। अगला क्वेश्चन देखेंगे, नोएडा टकसाल की स्थापना कब हुई थी? नोएडा टकसाल की स्थापना कब हुई थी? इसका उत्तर है दोस्तों उन्नीस सौ नवासी। दोस्तों कोलकाता टकसाल की स्थापना 1950 में हुआ था और हैदराबाद टकसाल की स्थापना 1903 में हुआ था और मुंबई टकसाल की स्थापना 1830 में हुआ था। क्वेश्चन नंबर नौ, राष्ट्रीय किसान आयोग का गठन कब किया गया था? इसका उत्तर है दोस्तों जनवरी 2004 में। जनवरी 2004 में इसके प्रथम अध्यक्ष थे सोमपाल। इसके प्रथम अध्यक्ष सोमपाल थे। क्वेश्चन नंबर दस, भारत में बजट प्रणाली की शुरुआत का श्रेय किसे दिया जाता है? इसका उत्तर है दोस्तों option A Lord Canning. Option A Lord Canning. दोस्तों अठारह सौ उनसठ में वायसराय की कार्यकारिणी परिषद में पहली बार एक विशेष सदस्य सर जेम्स विल्सन को वित्त सदस्य के रूप में सम्मिलित किया गया था। जेम्स विल्सन ने अठारह सौ साठ ईस्वी में कार्यकारिणी परिषद में बजट प्रस्तुत किया, इसीलिए जेम्स विल्सन को भारत में बजट प्रणाली का संस्थापक माना जाता है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर ग्यारह, बंधन बैंक का मुख्यालय कहाँ है? इसका उत्तर है दोस्तों option B Kolkata. Option B Kolkata. दोस्तों इस बैंक का उद्घाटन 23 नवंबर 2015 को उस समय के वित्त मंत्री अरुण जेटली ने किया था। क्वेश्चन नंबर बारह, देश के पहले मोबाइल बैंक का स्थापना कहाँ किया गया था? इसका उत्तर है दोस्तों option C Madhya Pradesh. Option C Madhya Pradesh. दोस्तों देश का पहला मोबाइल बैंक मध्य प्रदेश के खरगोन जिला में स्थापित किया गया था। इसका नाम था लक्ष्मी वाहिनी बैंक। दोस्तों यह चलते फिरते बैंक की स्थापना एक करोड़ रुपये की लागत से एक मोबाइल वैन में की गई थी। क्वेश्चन नंबर तेरह, प्रथम बैंक क्रेडिट कार्ड किस देश के द्वारा निर्गत किया गया था? इसका उत्तर है दोस्तों option A America. Option A America. दोस्तों प्रथम credit card bank of America के द्वारा अठारह सौ उनसठ ईस्वी में निर्गत किया गया था। क्वेश्चन नंबर चौदह, भारत में मंत्रिपरिषद की व्यवस्था किस भारत शासन अधिनियम के द्वारा किया गया था? इसका उत्तर है दोस्तों ऑप्शन डी अठारह सौ अंठावन का चार्टर अधिनियम। अठारह सौ अंठावन का चार्टर अधिनियम। क्वेश्चन नंबर पंद्रह, संविधान सभा में महिला सदस्य की संख्या कितनी थी? इसका उत्तर है दोस्तों ऑप्शन सी पंद्रह। ऑप्शन सी पंद्रह। क्वेश्चन नंबर सोलह, भारत का सत्ताईसवां राज्य कौन है? भारत का सत्ताईसवां राज्य कौन है? इसका उत्तर है दोस्तों ऑप्शन सी उत्तराखंड। दोस्तों इसकी स्थापना 9 नवंबर 2000 को हुआ था। दोस्तों ये गोवा है, ये भारत का पच्चीसवां राज्य है और ये छत्तीसगढ़ है, ये भारत का छब्बीसवां राज्य है और ये झारखंड है, ये भारत का अट्ठाईसवां राज्य है।
क्वेश्चन नंबर सत्रह, पंचायतें भारतीय संविधान के किस भाग में है? इसका उत्तर है दोस्तों ऑप्शन बी भाग नौ, ऑप्शन बी भाग नौ। क्वेश्चन नंबर अठारह, राष्ट्रपति पद की योग्यता संविधान के किस अनुच्छेद में है? इसका उत्तर है दोस्तों ऑप्शन डी अनुच्छेद अंठावन, ऑप्शन डी अनुच्छेद अंठावन। दोस्तों अनुच्छेद पचपन में राष्ट्रपति राष्ट्रपति का अनुपातिक प्रतिनिधित्व प्रणाली और एकल संक्रमणीय मत पद्धति के द्वारा होता है। और यह अनुच्छेद छप्पन राष्ट्रपति अपने पद की समाप्ति के बाद भी वह पद पर तब तक बना रहेगा जब तक उसका उत्तराधिकारी पद ग्रहण नहीं कर लेता। और क्वेश्चन ये अनुच्छेद चौवन है, राष्ट्रपति के निर्वाचन के लिए निर्वाचन मंडल की व्यवस्था है इसमें। क्वेश्चन नंबर उन्नीस, मंत्रिपरिषद सामूहिक रूप से किसके प्रति उत्तरदायी होता है? इसका उत्तर है दोस्तों option A Lok Sabha, option A Lok Sabha. Question number बीस, निम्नलिखित में से किस राज्य में विधान परिषद नहीं है? इसका उत्तर है दोस्तों option D Gujarat, option D Gujarat. दोस्तों आंध्र प्रदेश में विधान परिषद की संख्या पचास है और ये उत्तर प्रदेश में 99 है और तेलंगाना में 40 है। क्वेश्चन नंबर इक्कीस, राज्यपाल के सारे अधिकारों का प्रयोग कौन करता है? इसका उत्तर है दोस्तों ऑप्शन सी मुख्यमंत्री, ऑप्शन सी मुख्यमंत्री। क्वेश्चन नंबर बाईस, समवर्ती सूची में वर्तमान में कितने विषय हैं? इसका उत्तर है दोस्तों ऑप्शन डी बावन। दोस्तों मूलतः समवर्ती सूची में विषय की संख्या 47 थी, जिनमें से कुछ प्रमुख विषय हैं राष्ट्रीय जलमार्ग जो समवर्ती सूची में आते हैं, परिवार नियोजन, समाचार पत्र, कारखाना, शिक्षा, ये सब समवर्ती सूची में आते हैं। क्वेश्चन नंबर तेईस, सुल्तान की उपाधि धारण करने वाला प्रथम शासक कौन था? इसका उत्तर है दोस्तों
इसका उत्तर है दोस्तों option A Mahmud Ghazni. Option A Mahmud Ghazni. दोस्तों महमूद गजनी भारत पर सत्रह बार आक्रमण किया था।
जो सबसे चर्चित चर्चित आक्रमण था दस सौ पच्चीस ईस्वी में सोमनाथ मंदिर पर हुआ था। इसका अंतिम आक्रमण दस सौ सत्ताईस ईस्वी में हुआ था और इन इसके कार्यकाल के दौरान इसके दरबार में अलबरूनी, फिरदौसी, उतबी रहते थे। क्वेश्चन नंबर चौबीस, जजिया कर लगाने वाला प्रथम शासक कौन था? इसका उत्तर है दोस्तों option C Muhammad bin Qasim, option C Muhammad bin Qasim.
क्वेश्चन नंबर पच्चीस, चंदवर दाई किस राज किसका राज्य कवि था? चंदवर दाई किसका राज्य कवि था? इसका उत्तर है दोस्तों पृथ्वीराज तृतीय। पृथ्वी दोस्तों चंदवर दाई की प्रमुख रचना है पृथ्वीराज रासो, ये भी याद कर लीजिएगा। दोस्तों अगर आपको आज की वीडियो हमारी अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि हम जब भी कोई वीडियो अपलोड करें तो उसका नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच जाए।